भारत गौरव आचार्य श्री pulak sagar ji गुरुदेव के प्रवचन और धार्मिक कार्यक्रम देखने एवं सुनने के लिए Jinshranam media चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर करें।
बच्चा बिगड़ जाए तो pulak sagar याद आता है, बच्चा बिगड़ जाए तो महाराज याद आते हैं। जब बिगड़ रहे थे तब महाराज याद नहीं आया करते हैं। बिगाड़ो तुम और सुधारें हम, वाह क्या बात है। सोचना, मैं तो अपनी ड्यूटी करूंगा, मैं तो अपना काम करूंगा ही करूंगा, मैं तो तुम्हारे बच्चों को सुधारने का प्रयास करूंगा ही करूंगा, लेकिन केवल मेरे प्रयास से जिंदगी में कोई परिवर्तन आने वाला नहीं है। माँ बाप की जिम्मेदारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। आप अपने बच्चे को देखिए, आप अपने बच्चे पर निगाह रखिए, बच्चा छोटा है वहीं से पता पड़ जाएगा कि संस्कारित है या नहीं। पहले के समय नामकरण संस्कार होता था, बच्चे का नाम रखा जाता था, बच्चे का नामकरण संस्कार बड़े उत्सव से हुआ करता था। आज वो समय जा चुका है। पहले के समय जब महाराणा_प्रताप जैसों का नाम संस्करण हुआ करता है, महाराणा_प्रताप जैसी औलाद का जब जन्म हुआ करता है तो उनके पिता उदय सिंह मालूम है क्या करते हैं? छोटे छोटे बच्चों को रख करके उनके सामने बहुत सारे सामान रखते हैं। वहाँ खिलौना भी रखा जाता है, वहाँ कपड़े भी रखे जाते हैं, वहाँ खाने पीने का सामान भी रखा जाता है, ऐशो आराम के सामान भी रखे जाते हैं, वहाँ अस्त्र शस्त्र भी रखे जाते हैं। जब महाराणा_प्रताप का नामकरण हुआ, छोटे से थे, उन्होंने कहा कि विद्वानों ने कि देखो बच्चा क्या उठाता है, दूध की बाटल उठाता है, खाने का सामान उठाता है, खेल खिलौने उठाता है। महाराणा_प्रताप का हाथ बचपन में ही अबोध अवस्था में भी कहीं जाता है तो सीधा हाथ तलवार पर जाया करता है। उनका नाम हो जाता है ये क्षत्रिय कुल का रोशन महाराणा_प्रताप बनकर के खड़ा। ऐसी प्रवृत्तियां देखी जाती हैं। अपने बच्चों की प्रवृत्तियां देखो, छोटा सा बच्चा है, जब सामान पकड़ने लायक हो जाए तो देखना वो कौन सा सामान पहले पकड़ता है। ध्यान रखना, तलवार पकड़ेगा तो राज्य करेगा, पूरे देश की रक्षा में उसका हाथ उठेगा। खेल खिलौने पकड़ेगा तो घूमता रहेगा, यहां वहां टाइम पास करता रहेगा। कोई पुस्तक उठा लेता है वो विद्वान बन के खड़ा हो जाया करता है। विचार करना है आपको, अपने बच्चों का नामकरण ऐसे करना चाहिए, ध्यान रखना पड़ेगा। आपको सोचना है कि आपका बच्चा किसी को तकलीफ में देखकर उसकी आंख में आंसू आते हैं या नहीं आते हैं, ध्यान रखना। किसी की पीड़ा को देखकर तुम्हारे बच्चे का हृदय भरता है या नहीं भरता है, यह मां बाप को आकलन करना पड़ेगा। मनोविज्ञान को जीवन में उतारना पड़ेगा।
कोई बच्चा तुम्हारा रोटी खा रहा है, दूसरा बच्चा रोटी छीन रहा है, तुम्हारा बच्चा रोटी देता है या उसे मना करता है, ध्यान रखना, इससे बच्चे की पूरे जीवन भर की कुंडली बन जाया करती है कि बच्चा आगे जाकर क्या बनेगा। ध्यान रखना, मान्य सोचना, देखो बच्चे को, उसकी प्रवृत्ति क्या है, उसका नेचर क्या है, उसका जीवन कैसा है, वह कैसी जिंदगी जीना चाहता है, ये सारे गुण बचपन में ही दिखाई दे जाया करते हैं। मान्य विचार करना है, सोचना है। तुम्हारे बच्चे के हृदय में संवेदनाएं होना चाहिए, सहृदयता होना चाहिए। तुम्हारे बच्चे के हृदय में दूसरों के दर्द में अपने हृदय में पीड़ा पैदा होना चाहिए। तुम्हारा बच्चा कीड़े मकोड़ों को मारता तो नहीं है, उन्हें पैरों से कुचलता तो नहीं है, उनके प्रति निर्दयता और क्रूरता के भाव तो नहीं लाता है। यदि लाता है तो समझ जाना आज ये बच्चा कीड़े मकोड़ों को मार रहा है, कल तुम्हारी आंखों में आंसू देने वाला है, बुढ़ापे में बच्चा तुम्हें सुख देने वाला। एक क्रूर संतान को तुमने जन्म दिया है, ध्यान रखना। मान्यवर, निवेदन है आपसे, बच्चे को सिखाओ। स्कूली शिक्षा से जीवन नहीं बनने वाला है। स्कूल की शिक्षा से डिग्रियां मिल जाएंगी, स्कूल की शिक्षा से वो सीए बन जाएगा, एमबीए बन जाएगा, डॉक्टर बन जाएगा, इंजीनियर बन जाएगा, वकील बन जाएगा। लेकिन ये मत सोचना कि स्कूल की शिक्षा से बच्चा इंसान बन जाएगा। नहीं, आज हर माँ बाप का सपना है मेरा बच्चा डॉक्टर बनना चाहिए, मेरा बच्चा इंजीनियर बनना चाहिए, मेरा बच्चा आईएएस आईपीएस ऑफिसर बनना चाहिए, मेरा बच्चा दुनिया का बहुत बड़ा बिजनेसमैन बनना चाहिए। हर माँ बाप यही सोचते हैं, पैदा करके ही थोड़ा बड़ा होता है पूना भेज देते हैं, वहां भेज दे, जा पढ़ाई कर, अपना करियर बना। मान्यवर भेजो, मैं विरोध नहीं करता हूं, अपने बच्चे को डॉक्टर इंजीनियर बनाओ, लेकिन मैं पुलक सागर नांदगांव में बैठकर ये कहता हूं कि डॉक्टर इंजीनियर बनाने से भी बड़ी चिंता आदमी को होना चाहिए कि मेरा बच्चा एक अच्छा और सच्चा इंसान बन करके खड़ा हो जाए, तो समझना जीवन उसका सार्थक है। ध्यान रखना, अच्छा इंसान अच्छा डॉक्टर बनता है, अच्छा इंसान अच्छा वकील बनता है, और अच्छा इंसान अच्छा सीए बन करके खड़ा होता है। और अच्छा इंसान होगा तो देश में <coughs> उद्धार में भी वह राजनीति से देश को मजबूती प्रदान कर। बुरा आदमी किसी भी क्षेत्र में चला जाए वह जीवन का कल्याण नहीं कर सकता है। इसलिए आपसे निवेदन कर रहा हूं, 2-3 दिन और, आज कितने 2 दिन हो गए, 3, कितने दिन और रुकना है? ये तो कुछ बोल ही नहीं रहे, तुम ही बोले जा रहे 2 दिन रुकना है, है? विचार करना है आपको। हाँ, 8-10 दिन रुकना है। कोई पैसा दे के बुलाया है कि हमको ये 8-10 दिन रुको? कमाल है।
<coughs> मान्यवर, आपसे निवेदन करना चाहता हूं, आपसे विनम्रता के साथ कहना चाहता हूं, ये वेतन भोगी शिक्षक तुम्हारे बच्चों को महान नहीं बना सकते हैं, ध्यान रखना। बच्चों को महान बनाने के लिए टीचर की जरूरत नहीं, बच्चों को महान बनाने के लिए गुरुओं की जरूरत हुआ करती है। आज हमारे देश में टीचर की बाढ़ आ गई है, गुरुओं का स्तर गिरते चला जा रहा है। टीचर पाश्चात्य संस्कृति है, गुरु हमारे पूरब की संस्कृति हुआ करते हैं। आज का बच्चा माँ बाप का कहना नहीं मानता है, शिक्षक का कहना नहीं मानता है। यदि आपका बच्चा संतों से जुड़ गया तो संतों का कहना मान करके जिंदगी को बदल लिया। मेरा औरंगाबाद चतुर्मास था, ऐसे ऐसे युवा जो शराब पीते हैं, जो गलत रास्तों पर हैं, उनके माँ बाप मेहनत कर करके हार गए, समाज के लोग कह कह कर हार गए, पत्नी आंखों में आंसू भरते रही, जीवन नहीं बदल पाए। 2, 4, 8 दिन pulak sagar के साथ रहे, जिंदगी भर को व्यसन मुक्त जीवन का संकल्प उन्होंने ले लिया है। ध्यान रखना, परिवर्तन शिक्षकों से नहीं, परिवर्तन गुरुओं से जीवन में आया करता है। आपके पास टाइम नहीं है, आपका बच्चा गुरुओं के पास नहीं जाता, संतों के पास नहीं जाता। एक बात याद रखना, एक शिक्षा वो होती है जो स्कूल में दी जाती है, और एक शिक्षा वो है जो संत चरणों में बैठ करके पाई जाती है। स्कूल में जाओगे आसे अनार सिखाया जाएगा, pulak sagar के पास आओगे मैं आसे अनार नहीं, मैं आसे अदब सिखाने की बात करूंगा। स्कूल में जाओगे बासे बकरी सिखाया जाएगा, मेरे पास आओ मैं बासे बहादुरी सिखाने का तुम्हें काम करूंगा। स्कूल में जाओगे सासे सड़क सिखाई जाती है, नांदगांव की सारी टूटी है, और पढ़ो बेटा सासे सड़क, कहीं से भी आओ टूटा फूटा रास्ता, टूटा फूटा। एक तो किस्मत से मिल गया तो मैं आ गया है, नहीं तो औरंगाबाद से तो पूरा रास्ता ही सासे सड़क ये पड़ा है, आदमी ने सड़क नहीं बना सका। मैं कहता हूं मेरी सभा में आओ, सासे सड़क बनाना मैं नहीं सिखाऊंगा, लेकिन सासे सलीका सिखाना मेरा धर्म हुआ करता है। एक बात याद रखना, दासे दवात मत पढ़ो, दासे दोस्ती करना सीखिए, और गा से गधा मत पढ़ो मेरे भाई, गा से गणधर बनने का प्रयास कीजिए। ध्यान रखना, वर्णमाला है, जीवन को बदल दिया करते हैं। ये मेरी धर्म सभा है, यहाँ सलीके से बैठना, यहाँ अदब से बैठना, यहाँ बहादुरी से जीना, यहाँ दोस्ती के संबंध निभाने का प्रयास करना। मान्य सोचना है आपको। कोई बच्चा आता है, मैं पूछता हूं कि बेटा नमोकार मंत्र आता है? बच्चा बोल देता है तो लगता है इसके घर में संस्कार है। 24 तीर्थंकर के नाम आते हैं, बच्चा बोल देता है, लगता मां बाप ने कुछ सिखाया है। हमारी माता में माताएं थी, हमारी दादी मां थी, बचपन में खाट पे लेट करके खुले आकाश के नीचे हमें कुछ नहीं सिखाया करती, इतनी कहती थी बेटा अरिहंत पिताजी तेरे जिनवाणी माता तेरी, ये संस्कार माँ बाप हमें घूंटी में घोंट घोंट कर पिलाया करते थे। आप अपने बच्चों के साथ क्या कर रहे हैं, ध्यान रखना। ये फिल्मी दुनिया, ये फिल्मी जगत, 24 घंटे मोबाइल पर बच्चा लगा है। आप सोचिए क्या जिंदगी होगी उसकी, क्या जीवन बनेगा उसका।